हाँ जी दोस्तों, नमस्कार। आज हम बात करेंगे कि क्या डायबिटीज़ में दूध पीना चाहिए या नहीं। तो दोस्तों, इसका सीधा सा जवाब ये है कि डायबिटीज़ में आपको दूध नहीं पीना चाहिए, क्योंकि अगर आप डायबिटीज़ में दूध पिएंगे तो आपकी बीमारी बढ़ेगी। दूध पीने से ब्लड शुगर लेवल बढ़ता है। दूध के साथ साथ आपको जो दूध से बनी दूसरी चीज़ें होती हैं उनका सेवन भी आपको नहीं करना चाहिए, जैसे दही, मक्खन, घी, पनीर, क्रीम, लस्सी, छाछ, आइसक्रीम। चाय में भी आपको दूध नहीं डालना चाहिए, कॉफ़ी में भी दूध नहीं डालना चाहिए। दूध से बनी कोई भी चीज़ आपके लिए अच्छी नहीं है अगर आपको डायबिटीज़ है। बहुत सारी और चीज़ों में दूध का इस्तेमाल होता है, जैसे बिस्किट बनाने में, रस बनाने में, ब्रेड बनाने में, बहुत सारी बेकरी के प्रोडक्ट बनाने में दूध का इस्तेमाल होता है। बाजार से आप कई बार कोई दाल खरीद कर लेकर आते हैं, जैसे दाल मखनी, उसमें क्रीम का इस्तेमाल होता है। तो आपको ऐसी सभी चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए जिसमें दूध का इस्तेमाल होता है। अगर आपकी डायबिटीज़ कंट्रोल में नहीं रहती है तो आप एक एक्सपेरिमेंट करें, आप दो महीने के लिए दूध का सेवन बंद कर दें और दूध से बनी चीज़ों का सेवन बंद कर दें और फिर देखें कि आपके शुगर लेवल में कितना अंतर आया है। आपको खुद पता चल जाएगा कि दूध डायबिटीज़ के लिए अच्छा है या नहीं। दूध शुगर लेवल को काफ़ी ज़्यादा बढ़ाता है, इसलिए अगर आप इसको छोड़ देंगे तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा फायदा करेगा। अब कुछ लोगों के मन में एक शंका उत्पन्न होती है कि अगर दूध का सेवन नहीं करेंगे तो उनके शरीर में कैल्शियम की कमी हो जाएगी। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि ऐसा कुछ भी नहीं होगा। दूध छोड़ने से शरीर में कैल्शियम की कमी नहीं होती, क्योंकि और भी बहुत सारी खाने की चीज़ों में कैल्शियम होता है जो हम रोज़मर्रा की ज़िंदगी में खाते हैं। जैसे रोटी में कैल्शियम होता है, दालों में कैल्शियम होता है, बहुत सारी सब्जियों में कैल्शियम होता है। तो दूध छोड़ने से शरीर में कैल्शियम की कमी नहीं होती। उल्टा मैंने ये देखा है कि दूध छोड़ने से एक दो पॉइंट कैल्शियम बढ़ जाता है, क्योंकि जब आप दूध पीते हैं तो आपकी आंत के अंदर एक चिकनी परत बन जाती है। यह परत खाने में मौजूद कैल्शियम को हजम होने से रोकती है, लेकिन जब आप दूध छोड़ देते हैं तो यह परत खत्म हो जाती है, जिसकी वजह से खाने में मौजूद कैल्शियम ज़्यादा अच्छे ढंग से आपके शरीर में हजम होने लगता है। इसलिए दूध छोड़ने से कभी भी कैल्शियम की कमी नहीं होती। आप एक काम करें, आप एक बार अभी अपना ब्लड टेस्ट करवा लें और फिर दो महीने दूध छोड़ दें और दो महीने के बाद दोबारा से अपना ब्लड टेस्ट करवाएं और कैल्शियम की जांच करें। आपको खुद पता चल जाएगा कि आपका कैल्शियम पहले से कम हुआ है या बढ़ा है। तो मेरा प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है कि दूध छोड़ने से कैल्शियम की कमी नहीं होती, बल्कि कैल्शियम एक दो पॉइंट बढ़ जाता है। देखिए, अगर आप दूध छोड़ देंगे तो आपको डायबिटीज़ में तो फायदा होगा ही होगा, आपका शुगर लेवल तो कम होगा ही होगा, लेकिन इसके साथ आपको और भी बहुत सारे फायदे मिलेंगे। दूध छोड़ने से आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल कम हो जाएगा, कोलेस्ट्रॉल लेवल नॉर्मल हो जाएगा, क्योंकि दूध और दूध से बनी चीज़ों में काफ़ी ज़्यादा कोलेस्ट्रॉल होता है। देखिए, शाकाहारी लोगों में हार्ट अटैक का मुख्य कारण मिल्क प्रोडक्ट्स ही होते हैं। कोलेस्ट्रॉल सिर्फ और सिर्फ नॉन वेजिटेरियन भोजन में होता है, मीट मछली अंडे में होता है। तो जो लोग मीट मछली अंडा नहीं खाते हैं उन्हें हार्ट अटैक इसलिए होता है क्योंकि वह लोग दूध के ऊपर बहुत ज़्यादा जोर देते हैं, पनीर वगैरह के ऊपर बहुत ज़्यादा जोर देते हैं। तो दूध और दूध से बनी चीज़ों से ही उन्हें ज़्यादातर कोलेस्ट्रॉल मिलता है, जो बाद में जाकर हार्ट अटैक का कारण बनता है। तो अगर आप दूध छोड़ देंगे तो आपको हार्ट अटैक भी नहीं आएगा, क्योंकि डायबिटीज़ वाले व्यक्ति को वैसे ही हार्ट अटैक का खतरा ज़्यादा होता है, नसों के अंदर ब्लॉकेज होने का खतरा ज़्यादा होता है। तो दूध छोड़ने से आपकी नसों के अंदर ब्लॉकेज नहीं होगी, और अगर पहले से ब्लॉकेज थोड़ी बहुत है तो वह रिवर्स हो जाएगी। तो ये आपको दूध छोड़ने का एक एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलेगा। इसके अलावा अगर आपका वजन ज़्यादा है, आपका पेट ज़्यादा मोटा है, तो दूध छोड़ने से आपका पेट भी कम होगा, आपकी कमर भी पतली होगी, कमर के ऊपर से चर्बी कम होगी और आपका फालतू वजन कम होगा। और आप देखेंगे कि एक दो महीने में ही आपको बहुत ज़्यादा एनर्जी महसूस होगी, आपको बहुत ज़्यादा हल्का महसूस होगा। ये मैंने खुद महसूस किया हुआ है। तो आप बेझिझक होकर दूध छोड़ सकते हैं, कोई नुकसान वाली बात नहीं है। जिन लोगों को विश्वास नहीं है वह एक एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। दो महीने के लिए तो आप छोड़ ही सकते हो। दो महीने छोड़ दीजिए और फिर उसके बाद कंपैरिजन कर लीजिए कि दो महीने पहले आपका स्वास्थ्य ज़्यादा अच्छा था या दूध छोड़ने के दो महीने बाद आपका स्वास्थ्य ज़्यादा अच्छा है। तो डायबिटीज़ वाले व्यक्ति अगर दूध नहीं पियेंगे, दूध से बनी चीज़ों का सेवन नहीं करेंगे तो उनके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होगा। बहुत बहुत धन्यवाद।